Hey guys once again welcome back to the channel. और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ Quotex की कैंडलस्टिक टाइम फ्रेम वाली स्ट्रेटेजी। एंड इस वीडियो में मैं आप लोगों को ए टू जेड सिखाऊंगा इस स्ट्रेटेजी के बारे में कि कैसे हम लोग जो है कैंडलस्टिक टाइम फ्रेम को यूज़ करके, यानी कि 10 सेकंड वाले टाइम फ्रेम को यूज़ करके हम लोग ट्रेड करते हैं। एंड कैसे इसमें जो है आप लोग को एक्यूरेसी हमेशा हंड्रेड परसेंट ही देखने को मिलती है। जब भी आप ट्रेड करने जाओगे लाइव मार्केट में आपको हमेशा प्रॉफिट होगा एंड जो भी आपके लॉसेस है वो भी आप लोग इस स्ट्रेटजी को यूज़ करके कवर कर सकते हो। काफ़ी अमेजिंग स्ट्रेटजी है एंड इस स्ट्रेटजी को लाइव मार्केट में अगर आप यूज़ करने चाहते हो तो आप लोग मार्केट का डायरेक्शन भी काफ़ी अच्छे से आइडेंटिफाई कर सकते हो, कब मार्केट अप जाने वाला है, कब डाउन जाने वाला है, वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। वीडियो काफ़ी नॉलेजेबल होने वाली है। एंड अभी आप लोग देखो करंटली चार्ट पर मैंने एक ट्रेड प्लेस करी हुई है जो कि है टेन सेकेंड का टाइम फ्रेम यूज़ करके। एंड कैसे मैंने यहाँ पर मार्केट को एनालाइज किया, कैसे मार्केट का मैंने स्ट्रक्चर देखा जो कि मुझे दस सेकंड का टाइम फ्रेम पर बिल्कुल क्लियर दिख रहा था। एंड मैंने यहाँ पर ट्रेड को थोड़ा देर वेट करते हैं एंड देखते हैं यहाँ पर ट्रेड भी जो है हमारी विन हो गई। सो काफ़ी कमाल की स्ट्रेटजी होने वाली है एंड इस वीडियो में मैं आप लोग को इसी स्ट्रेटजी के बारे में बताने वाला हूँ। सो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, वीडियो को एंड तक देखिएगा तो आप लोगों को काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। एंड गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है सो गाइस आप लोगों को मेरे फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग फ्री टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। गाइस मैं अपने फ्री टेलीग्राम चैनल पर भी जो है Quotex के डेली के three to five signals provide करता हूँ हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ। एंड जो मेंबर्स मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़े हुए हैं वो मेरी एक्यूरेसी जानते हैं कि मैं कितने एक्यूरेट सिग्नल प्रोवाइड करता हूँ। तो अगर आप लोगों को भी हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी वाले सिग्नल्स चाहिए तो आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं एंड जानते हैं कि आखिर इस स्ट्रेटजी को कैसे यूज़ करना है एंड कैसे लाइव मार्केट में आप लोग जो है इस स्ट्रेटजी को यूज़ करके प्रॉफिट करोगे। तो चार्ट पर ट्रेड करने से पहले आप लोगों को अपने चार्ट को थोड़ा कस्टमाइज करना है, यानी कि कुछ इंडिकेटर चार्ट पर अप्लाई करने हैं और वो कौन से इंडिकेटर हैं। तो ये तीनों इंडिकेटर आप लोगों को स्क्रीन पर शो कर रहे होंगे। पहला इंडिकेटर है जो कि है आपका जिगजैग का इंडिकेटर एंड दूसरा इंडिकेटर आपका है पैराबॉलिक का सार और तीसरा इंडिकेटर आप लोगों का मूविंग एवरेज। इंडिकेटर कैसे अप्लाई करना है ये सभी आप लोगों को पता हुआ कैसे इंडिकेटर हम लोग चार्ट पर अप्लाई करते हैं। और गाइस इन सभी इंडिकेटर्स की आप लोगों को जो सेटिंग है वो बाय डिफ़ॉल्ट रखनी है, आपको सेटिंग में कोई भी चेंजेस नहीं करने हैं। तो तीनों इंडिकेटर्स के नाम आप लोग देख लीजिए एंड तीनों इंडिकेटर्स को आप लोगों को अप्लाई कर लेना है। एंड आप लोगों को जब अप्लाई कर लोगे तो आपको चार्ट कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलेगा। तो अब हमने तीन इंडिकेटर चार्ट पर अप्लाई कर लिए हैं एंड तीनों इंडिकेटर अप्लाई करने के बाद आप लोगों को इंडिकेटर्स को फॉलो करना है एंड उसको फॉलो करने के साथ साथ आप लोगों को ट्रेड प्लेस करनी है अप साइड के लिए और डाउन साइड के लिए। सबसे पहले हमने इंडिकेटर अप्लाई किया यहाँ पर जिगजैग का, और जिगजैग आप लोगों को कैसे बताएगा कब आपको अप के लिए और कब डाउन के लिए ट्रेड प्लेस करनी है। तो यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर जिगजैग ने डाउनवर्ड लेवल को टच किया, यहाँ से मार्केट कैसे अप के लिए मूव किया, जैसे ही उसने टच किया वहाँ पर एक ग्रीन कैंडल फॉर्म हुई और वहाँ से मार्केट अपर लेवल के लिए स्टार्ट हुआ। मतलब इस लेवल पर आप अप साइड के लिए ट्रेड प्लेस कर सकते हो। एंड जैसे ही उसने ऊपर की बॉडी मतलब अपर लेवल को टच किया, यहाँ पर देखो कि मैंने दो साइड दिखाया आपको, तो यहाँ पर दो साइड जब टच किया इसने तो वहाँ से मार्केट का मूवमेंट आपको डायरेक्शन डाउन साइड के लिए देखने को मिला। उसी में देखो आप लोग देखो लाइव मार्केट में क्या हुआ, जैसे ही उसने वहाँ पर टच किया और उसके बाद एक ग्रीन कैंडल फॉर्मेशन हुई, सो वहाँ से मार्केट जो है back to back green candle बनाता हुआ ऊपर गया। तो आप लोगों को हमेशा कैंडल्स की बॉडी को देखना है और जिगजैग को फॉलो करना है। जैसे ही देखो जिगजैग लोअर लेवल को टच करके मूव कर रहा है अपर के लिए, और अपर लेवल को जैसे टच कर रहा है वहाँ पर कैंडल्स जो है रेड कैंडल फॉर्म कर रहा है, वहाँ से डाउनवर्ड के लिए शुरू कर रहा है। सो हमेशा जिगजैग की लाइन्स को फॉलो करना है एंड जैसे ही वो टच करके मतलब रिवर्सल पॉइंट आप लोग जो कह सकते हैं, रिवर्सल पॉइंट क्या होता है उसको फॉलो करना है। एंड दूसरी चीज़ यहाँ पर आप लोग देखोगे पैराबोलिक का इंडिकेटर जो आप लोग को चार्ट पर देखने को मिल रहा है, जिसमें आपको डॉट डॉट के पैटर्न देखने को मिल रहे होंगे। ये चार्ट पर जो पैट डॉट डॉट का पैटर्न है ये पैराबोलिक का है। एंड ये कैसे इंडिकेट करता है, जब भी ये कैंडल्स के डाउन साइड में बनता है, मतलब कैंडल्स के डाउन साइड में ये डॉट डॉट के पैटर्न बनते हैं, वहाँ से मार्केट अपर साइड के लिए शुरू होता है। देखो मैं आपको कुछ और चार्ट में भी दिखा देता हूँ प्रीवियस में। देखो यहाँ पर डॉट डॉट का पैटर्न बना, कैंडल्स के डाउन साइड में बनना शुरू हुआ, तो मार्केट का मूवमेंट आप देखोगे कि कंटिन्यूसली अपर साइड के लिए, मतलब बैक टू बैक वो ग्रीन कैंडल बनाते हुए अपर लेवल का किया, क्योंकि जो पैटर्न था वो कैंडल्स के डाउन साइड में था और यहाँ पर देखो कैंडल्स का पैटर्न जो है अपर साइड में है, तो वहाँ पर डायरेक्शन देखोगे मार्केट जो है कंटिन्यूसली रेड कैंडल बनाता हुआ डाउन साइड के लिए आया। तो आप लोग पैराबोलिक का सार और जिगजैग दोनों फॉलो करेंगे एंड दोनों में आप लोगों को परफेक्ट एंट्री मिलेगी। तो यहाँ पर हम लोग कुछ ट्रेड्स करने वाले हैं एंड अभी आप देखोगे मार्केट काफ़ी अच्छा मूवमेंट कर रहा है और कैंडल स्टिक टाइम फ्रेम हमने जो है 10 सेकंड का सिलेक्ट कर लिया है। एंड जहाँ पर भी मुझे एंट्री मिलेगी, यहाँ पर अभी आप देखोगे कि मुझे एक एंट्री मिल रही है, मार्केट काफ़ी अच्छा फॉल कर रहा है एंड एक टाइप के सपोर्ट एरिया के पास है। एंड यहाँ से जो है मैं एक मिनट के लिए अपर साइड के लिए ट्रेड फाइंड कर रहा हूँ एंड थोड़ा अगर सपोर्ट एरिया के पास आता है तो मैं यहाँ पर अप साइड के लिए ट्रेड प्लेस करूँगा। एंड दूसरी चीज़ आप लोग देखोगे कि जिगजैग ने भी जो है प्रीवियस कैंडल को टच कर लिया है। एंड मैंने आप लोगों को बताया जिगजैग जैसे ही लोअर बॉडी को टच करता है वहाँ से मार्केट का मूवमेंट अप साइड के लिए स्टार्ट होता है। यहाँ पर हम लोगों ने जो है ट्रेड प्लेस कर दी है अप साइड के लिए, एक मिनट की ट्रेड है एंड थोड़ा वेट करते हैं एंड इसका रिजल्ट देख लेते हैं क्या होने वाला है। देखिए वहाँ से ही मार्केट जो है काफ़ी अच्छा मूव दिखा के अपर साइड के लिए शुरू हो गया। एंड यहाँ पर जो एक्सपेक्टेड मूव है वो अपर साइड के लिए ही है, क्योंकि देखो सपोर्ट एरिया के पास कैंडल जो है उसने रिजेक्शन लिया। अगर यहाँ से जो है सपोर्ट एरिया को ब्रेक कर देता तो मैं यहाँ से डाउन्स के लिए जा सकता था, लेकिन वहाँ पर एक रिजेक्शन आया और एक जो है डाउनवर्ड लेवल को टच किया जिगजैग ने। एंड यहाँ पर थोड़ा वेट करते हैं, थोड़े टाइम बचा हुआ है। एंड इस ट्रेड में भी जो है हमें देखिए यहाँ पर पहली ट्रेड में हमारा जो है प्रॉफिट हो गया। एंड जो चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई उसी के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर ट्रेड किया।
अभी मैं आप लोगों को कुछ और भी ट्रेड करके देखते हैं एंड मुझे जो भी एंट्री देखने को मिलेगी जिगजैग की यूसेज और पैराबोलिक का, मैं वहाँ पर ट्रेड करूँगा। अभी देख लेते हैं थोड़ा। सो यहाँ पर जो है मुझे एक एंट्री दिख रही है और मार्केट जो है रेजिस्टेंस एरिया के पास है। सो आप लोग देखोगे कि मार्केट रेजिस्टेंस एरिया के पास जो है काफ़ी अच्छी तरीके से कैंडल्स फॉर्मेशन कर रहा है एंड यहाँ पर मुझे एक जो है डाउन साइड के लिए मूवमेंट दिख रहा है। मैं यहाँ पर डाउन साइड के लिए ट्रेड प्लेस करने वाला हूँ एक मिनट के लिए, क्योंकि रेजिस्टेंस एरिया के पास है। और सेकंड चीज़ आप लोग देखोगे कि जिगजैग ने भी जो है वहाँ पर टच कर लिया उस लेवल को जो प्रीवियस कैंडल है एंड वहाँ पर एक रिजेक्शन टाइप का कैंडल फॉर्म कर दी है। तो यहाँ पर हमने एक मिनट की ट्रेड प्लेस कर दी है और थोड़ा वेट करते हैं, देख लेते हैं इस ट्रेड का रिजल्ट क्या होता है। एंड जो चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई हैं, अपर लेवल को फाइंड करना, जिगजैग को यूज़ करके और डाउनवर्ड लेवल को फाइंड करना, मैं उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर ट्रेड कर रहा हूँ। इस ट्रेड में भी देखो मेरा प्रॉफिट होगा, क्योंकि जो कैंडल है वो आपको देखने को मिल रहा होगा कि जो एक रेजिस्टेंस एरिया के पास फॉर्मेशन कर रही है। एंड रेजिस्टेंस एरिया के पास से जो मार्केट का मूवमेंट होता है वो हमेशा डाउन साइड के लिए होता है। एंड इस ट्रेड में हमें जो है यहाँ पर प्रॉफिट हो गया। तो हमने बैक टू बैक दो ट्रेड में प्रॉफिट कर लिया है एंड काफ़ी अच्छा मार्केट जो है अभी काफ़ी अच्छा मूव कर रहा है। और थोड़ी मैं आपको और भी इस इस स्ट्रेटजी के बारे में बताने वाला हूँ। एंड हमेशा कैंडल्स को फॉलो करिए, कैंडल्स को देखिए, मतलब कैंडल्स किस लेवल से रिजेक्शन ले रही है, कैंडल्स कहाँ से जो है सपोर्ट बन रहा है, कहाँ से उसका रेजिस्टेंस बन रहा है। तो इसी को फॉलो करते हुए हम लोग यहाँ पर तीसरी ट्रेड करने वाले हैं। थोड़ा मार्केट को मैं एनालाइज कर रहा हूँ काफ़ी देर से एंड मार्केट जब मुझे यहाँ पर एंट्री देखने को मिलेगी मैं वहाँ पर ट्रेड करूँगा। एंड आप लोगों को ऐसी ही चीज़ें फॉलो करनी है, आप लोगों को ज़्यादा जल्दी नहीं करनी है मार्केट में। जो चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई हैं, जिगजैग को फॉलो करना एंड पैराबॉलिक को फॉलो करना, उसको जब आप लोगों को वहाँ पर मार्केट वो इंडिकेशन दे एंड वहाँ पर एंट्री दिखे तब आप ट्रेड करिए। सो यहाँ पर से जो है मुझे एक एंट्री दिख रही है एंड थोड़ा मैं जो है वेट करूँगा, थोड़ा मार्केट अगर आएगा। सो यहाँ से मैं जो है एक देखोगे अप साइड के लिए मैंने ट्रेड प्लेस की हुई है एंड इसका रीज़न देखोगे थोड़ा अगर मार्केट डाउन भी आएगा तो मैं यहाँ पर और भी ट्रेड प्लेस कर दिया है मैंने। और यहाँ पर बेसिकली आप लोग देखोगे कि प्रीवियस में जो कैंडल्स थी उन्होंने अपर साइड के लिए स्टार्ट कर दिया था एंड ट्रेड हमने जो है यहाँ पर एक मिनट की लगाई हुई है। सो थोड़ा वेट करते हैं एंड इसका रिजल्ट देख लेते हैं कि क्या होता है। ऑल राइट गाइस, तो यहाँ पर आप लोग देखोगे कि मार्केट उसी लेवल को रिडक्शन लेते हुए अपर साइड के लिए आ गया है और हमारी ट्रेड जो है यहाँ पर विन हो गई है। एंड आप लोगों को देखोगे वैसे जैसे मैंने आप लोगों को बताया जिगजैग को फॉलो करने को, जैसे ही उसने लोअर बॉडी को टच किया वहाँ से मार्केट का मूवमेंट अपर के लिए स्टार्ट हुआ। यहाँ पर हमारी ट्रेड एक मिनट की थी और अभी आप देखो कंटिन्यूसली मार्केट ने जो है मूवमेंट अपर साइड के लिए दिखाना शुरू कर दिया है।
सो इस वीडियो में मैंने आप लोगों को तीन ट्रेड करके दिखाई एंड बैक टू बैक हमने जो है वहाँ पर ट्रेड विन भी की। होपफुली आप लोगों को जो है वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी एंड वीडियो काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। इस वीडियो का नेक्स्ट पार्ट भी बहुत ही जल्दी आएगा और उस वीडियो में मैं आप लोगों को और अच्छे से समझाऊंगा और अच्छे से आप लोगों को क्लियर होगा कि कैसे ये स्ट्रेटजी आप लोग और अच्छे से यूज़ कर सकते हो ताकि आप लोगों को प्रॉफिट हो। इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं एंड वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को भी मेक श्योर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जो लोग भी जो है Quotex में अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं, Quotex में अपना चाहते हैं कि आप लोगों को प्रॉफिट हो डेली का, अगर आप लोग Quotex में अकाउंट क्रिएट नहीं किए हो अभी तक तो आप लोग जो है लिंक चेक कर सकते हो Quotex में अकाउंट ओपनिंग का आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पर क्लिक करके आप Quotex में अकाउंट भी क्रिएट कर सकते हो और आप लोग जो है मेरे वीआईपी चैनल के मेंबर का हिस्सा ही बन सकते हो, जहां पर मैं आप लोगों को Quotex के सिग्नल्स प्रोवाइड करता हूं हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी वाले। सो दोनों लिंक्स आप लोगों को टेलीग्राम के और अकाउंट ओपनिंग के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, मेक श्योर उन्हें चेकआउट कर लीजिएगा। और इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों।